हमारा जो है मोदी बनाम मुद्दा, और मुद्दों के साथ हम जनता को जोड़ने में सफल हैं और जो हमारा संकल्प है उस संकल्पों के साथ हम जनता और जनता के हितों में काम कर रहे हैं और वो दिख रहा है। पशुपति पारस, चिराग पासवान हाजीपुर सीट पर ही फैसला नहीं कर पाए हैं तो bjp पार्टी कहाँ दूसरे जगह ताक झांक कर रही है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Eknews24 और मैं हूं आपके साथ श्वेता मिश्रा। राजद प्रवक्ता एजाज अहमद से जब सीट शेयरिंग को लेकर सवाल पूछा गया तो इस पूरे मामले पर एजाज अहमद का साफ तौर पर कहना है कि क्या bjp वालों ने अपना सीट शेयरिंग कर लिया है, क्या bjp ने अपना सीट बंटवारा कर लिया है, जो वो हम लोग से पूछ रहे हैं। बाकी इस पूरे मामले पर एजाज अहमद ने क्या कुछ कहा है, आप उनकी बातों को सुनिए।
सर, इंडी गठबंधन में सीट शेयरिंग को लेकर के काफी विवाद चल रहा है। कांग्रेस अपना दावा कर रही है, जदयू अपना दावा कर रही है, लेकिन राजद जो है वो अभी अस्थिर है। इस पे आपका प्रतिक्रिया क्या रहेगा सर?
सबसे पहले तो मैं पूछना चाहता हूँ, क्या इंडिया गठबंधन में bjp पार्टी ने सीट शेयरिंग कर दिया है? bjp पार्टी अपने एलाइज में जीतन राम मांझी जी को, चिराग पासवान को, पशुपति पारस को, उपेंद्र कुशवाहा को कितनी कितनी सीटें दी है, ये आप बता दीजिए। अभी जब उनका जो कहते थे कि एक अकेला सब पर भारी, उनको पड़ गई है अड़तीस की बारी, और वो जब अपना सीट का फाइनल नहीं कर सके हैं तो हम तो इंडिया गठबंधन वाले इंडिया के लोगों की सोच के अनुसार हमारा जो है मोदी बनाम मुद्दा, और मुद्दों के साथ हम जनता को जोड़ने में सफल हैं। और आज एक अकेला वाले किस तरह से राजनीतिक स्वार्थ में, किस तरह से उम्मीदों की राजनीति में टिके हुए हैं, ये अभी तक से वो स्पष्ट नहीं कर पा रहे हैं कि जो उन लोगों के साथ हैं bjp पार्टी के साथ, क्या bjp पार्टी उनको अपने पिच पर खिलाएगी कि नहीं खिलाएगी, ये स्पष्ट करें ना। अभी तक से उनको ट्वेल्थ मैन के रूप में पिच के बाहर रखे हुए हैं, उनसे पानी ढोलवाने का काम कर रही है, उनसे बयानबाजी करवाने का काम कर रही है। ये स्पष्ट करें ना bjp पार्टी कि अपने अलायंस के साथ क्या करेंगे। हमारा तो गठबंधन पूरी मजबूती के साथ, जो हमारा संकल्प है उस संकल्पों के साथ हम जनता और जनता के हितों में काम कर रहे हैं और वो दिख रहा है। इसलिए इंडिया गठबंधन के प्रति जो लोग अपनी सोच रखते हैं उनको स्पष्ट करना चाहिए कि उनकी सोच अब तक स्पष्ट नहीं हो पाई है कि वो जनता के लिए और जनता के हितों के लिए क्या काम करेंगे और उनके एलाइस पार्टनर को कौन-कौन सीटें, कहाँ-कहाँ सीटें मिली है। सबसे बड़ी बात तो यह है कि चचा भतीजा में ही नहीं फरवा, फरिया पा रहे हैं। पशुपति पारस, चिराग पासवान हाजीपुर सीट पर ही फैसला नहीं कर पाए हैं तो bjp पार्टी कहाँ दूसरे जगह ताक झाँक कर रही है। पहले अपने घर में देख ले, अपने एलाइस को देख ले, तब दूसरे के तरफ ताकने का काम करे तो बेहतर रहेगा।
जदयू कह रही है कि हमको सत्रह सीट चाहिए, कांग्रेस कह रही है कि हमको जो है पच्चीस प्रतिशत जो सीट है वो हमको चाहिए।
देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि सब कुछ स्पष्ट रूप से सामने आ जाएगा। पहले बीजेपी पार्टी को सामने आने दीजिए, क्या-क्या करेगी। इंडिया गठबंधन के प्रति वो सोच को और अपने विचार को ज़्यादा प्रकट नहीं करे, पहले अपने विचार को स्पष्ट करे कि उनका एलायंस के प्रति क्या विचार है और वो किस तरह से अपने एलायंस के साथ चलना चाहते हैं।
मतलब कि आप लोग मतलब कि भाजपा आगे होगी उसके बाद आप लोग आगे होंगे।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी आगे कभी रह ही नहीं सकती है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी जनता के मुद्दे पर, जनता के सवालों पर, जनता के हितों में कभी भी नहीं सोचती है। और उनका सोच जो है वो सिर्फ और सिर्फ है कि किसी तरह से सत्ता मिले। हमारा सोच है कि किसी तरह से देश की जनता का, देश के लोगों का, देश के लोगों के विचार का आदान प्रदान हो और उनके हितों में हम काम करें और उनके मुद्दों पर हम सरकार में आए, ये हमारी सोच है। इसीलिए अंतर है। बीजेपी पार्टी वाले जनता और जनता के लिए कभी नहीं सोचे हैं, इसलिए वो कुछ नहीं कर सकते।
तो जैसा कि राजद प्रवक्ता एजाज अहमद का साफ तौर पर कहना है कि bjp वालों ने कभी भी जनता के हित में काम नहीं किया है। वहीं उनका ये भी कहना है कि इंडिया गठबंधन अपनी पूरी मजबूती के साथ, अपने संकल्पों के साथ जनता के हित के लिए काम कर रही है। बाकी इस खबर में बस इतना ही। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे Eknews24। अगर आप ये वीडियो हमारे Facebook पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें और अगर यही वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।